Hello friends, welcome to my channel. आज हम Umbrella Cut Kurti बनाएंगे। तो इस वीडियो में टॉप पार्ट, बॉटम पार्ट और स्लीव्स के लिए कपड़ा किस तरह से निकाला है ये मैंने डिटेल में बताया है। तो इस कुर्ती को बनाने के लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और सबसे पहले अभी हम टॉप पार्ट के लिए कपड़ा निकालेंगे। तो इस तरह से पूरे फैब्रिक को हम ओपन करेंगे। तो इसको लंबाई में हमें इस तरह से ओपन करना है और चौड़ाई में फोल्ड करना है। इस तरह से हमने डबल फोल्ड कर लिया है चौड़ाई में। अभी हम इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। इस फैब्रिक की विड्थ 44 इंच है। अभी टॉप पार्ट की लेंथ लेंगे तो टॉप पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ 15 इंच। तो यहाँ पर 15 इंच पे मार्क करना है और इसको कट कर लेना है। तो इसकी विड्थ 44 इंच है, तो यहाँ पे चौड़ाई में ही टॉप पार्ट के लिए कपड़ा निकल आएगा। तो इस तरह से हमने टॉप पार्ट के लिए कपड़ा निकाल लिया है। अभी हम स्लीव्स के लिए कपड़ा निकालेंगे। तो सेम इसी तरह से कपड़े को रखना है जिस तरह से टॉप पार्ट के लिए रखा था। तो, तो इस तरह से फिर से फोल्ड कर लेंगे इसको, फोर फोल्ड। अभी स्लीव्स की लेंथ लेंगे तो स्लीव्स की लेंथ मैं ले रही हूँ 16 इंच। उसके बाद इसको यहाँ से कट करेंगे। तो इस तरह से हमने स्लीव्स के लिए कपड़ा निकाल लिया है। और ये जो बचा हुआ कपड़ा रहेगा ये पूरा हमारा नीचे के घेरे के लिए रहेगा। अभी टॉप पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो इसके लिए देखिए फैब्रिक को फोर फोल्ड में ही रखा है हमने। और टॉप पार्ट की लेंथ हमने ली है 15 इंच। अभी यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ 6.5 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ 11 इंच। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ 9.5 इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम 1 इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से बैक का आर्मोल ड्रॉ करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है।
अभी नेक की मार्किंग कर लेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ साढ़े पाँच इंच और बैक के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। उसके बाद फ्रंट के लिए हम हल्का सा कर्व वी शेप ड्रॉ कर लेंगे और बैक के लिए हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। तो मार्किंग हो गई है, अभी कटिंग करेंगे। सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी इसको ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर लेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी स्लीव्स को हमने फोर फोल्ड में रखा है। ये देखिए यहाँ पर ये फोर लेयर्स है, ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की विड्थ हमने ली है 9.5 इंच, जितना आपका आर्म होल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है। और स्लीव्स की लेंथ हमने 16 इंच ली है। अभी यहाँ पे ओपन साइड से हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच, इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ेंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। अभी स्लीव्स को हमें ओपन करके रखना है और यहाँ से हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग कर लेनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी बॉटम पार्ट के लिए हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। अभी इसको एक कोने से उठाकर हमें इस तरह से ट्रायंगल में फोल्ड करना है। तो अच्छे से फोल्ड करेंगे। तो देखिए हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे ये ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी टॉप पार्ट को हमें यहाँ पर रखना है। तो जितने में ये कमर का साइज़ है उतने में एडजस्ट करके रखना है और यहाँ पर हमें कमर का निशान लगा लेना है। उसके बाद हम लेंथ लेंगे बॉटम पार्ट की। तो बॉटम पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी थ्री इंच। तो इस तरह से इंची टेप को सरकाते हुए पूरे में मार्क करेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर पाव इंच का मार्जिन छोड़ के कट करेंगे और यहाँ पर हम लाइन के ऊपर ही कट कर लेंगे। तो इस तरह से बॉटम पार्ट की कटिंग हो गई है।
तो ये दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। अभी stitching करेंगे तो सबसे पहले फ्रंट नेक बनाएंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक लिया है, इसको हम फोल्ड करेंगे और इसके नीचे रखेंगे। फोल्ड साइड के ऊपर फोल्ड साइड ही रखनी है और नेक के शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर हम डेढ़ इंच तक का मार्जिन रखेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। तो इस तरह से हमने नेक के लिए स्ट्रिप कट कर ली है। अभी इसको ओपन करेंगे फ्रंट पार्ट को और इसके ऊपर हम स्ट्रिप को उल्टा रख लेंगे और स्टिच करेंगे पाव इंच की डिस्टेंस से। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। और उसके बाद स्ट्रिप को हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और टॉप स्टिच लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है। बाद में इसको फोल्ड करके हैंड स्टिच करेंगे। अभी बैक नेक बनाएंगे तो बैक नेक बनाने के लिए हमने तिरछी पट्टी ली है। इस पट्टी को हम इसके ऊपर उल्टा रख के स्टिच करेंगे और उसके बाद इस पट्टी को हम अंदर की तरफ डबल फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से हमने बैक नेक बना लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी हम स्लीव्स अटैच करेंगे तो स्लीव्स को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रख लेना है और इसे स्टिच करना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी स्टिच करेंगे और स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड करेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। अभी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच करेंगे। तो टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से दूसरे पार्ट को भी स्टिच करेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग करनी है और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देना है।